Good morning friends. Sushant Singh Rajput मामले में कुछ ऐसे संदिग्ध लोगों की तलाश जारी है जो कि सुशांत सिंह राजपूत के जीवन में काफी नजदीक थे और पिछले कुछ दिनों पहले, यानी कि सुशांत सिंह राजपूत की जब मौत होती है उसको कुछ दिनों पहले तक वो काफी एक्टिव थे और उस सुबह भी वो सारे लोग वहां मौजूद थे। तो ऐसे कुछ नाम हैं जो कि एजेंसी के पास है और उनके बारे में खोजबीन जारी है, क्योंकि उनकी भूमिका इस मामले में संदिग्ध दिख रही है। और इस मामले में जब एजेंसियां तह तक पहुंच रही हैं, नीचे तक पहुंच रही हैं, तो उन्हें ये साफ लग रहा है कि एक बड़ी साजिश के तहत ये सारा घटना को अंजाम दिया गया है और इसके अंदर कुछ ऐसे लोग इन्वॉल्व हैं जो कि काफ़ी बड़े नाम हैं और जो कि राजनीति में अपनी बड़ी पहुंच रखते हैं और bollywood के अंदर भी बड़ी पहुंच रखते हैं, लेकिन उन तक सीधा नहीं पहुंचा जा सकता है। तो इसलिए कुछ संदिग्ध व्यक्ति, करीब तीन चार ऐसे लोग हैं जिनके ऊपर एजेंसियों की नज़र बिल्कुल बनी हुई है। मैं पहले भी कई बार आपको बचा, बता चुका हूं कि ऐसे कुछ, एक तो जो आप जानते हैं जिन्हें जैसे ड्राइवर हो गया और कुछ वहां पे काम करने वाले लोग थे, उनके बारे में तो सबको पता है, परंतु कुछ ऐसे नाम हैं जिनके बारे में किसी को पता नहीं है, वो सिर्फ जांच एजेंसी उस पे काम कर रही है। इसमें जो बात सामने निकल करके आई है उसमें यह है कि पड़ोसी ने यह कहा था कि उस रात लाइट्स बहुत ही जल्दी बंद हो गए थे दस बजे के आसपास, जबकि सिद्धार्थ पिठानी का यह कहना है कि उस रात करीब एक बजे सुशांत सिंह राजपूत उससे मिलने आए थे, उससे बात किए थे। तो ये दोनों बातें जब से बैरी कर रही है, बिल्कुल अलग-अलग दोनों का स्टेटमेंट आ रहा है। उसके बाद से एजेंसियों ने दोनों एंगल पे जांच चालू किया है और पहला एंगल जो सिद्धार्थ पिठानी का है कि रात को मिलने आए थे और मिल करके हमसे बात किए हैं, उस एंगल पे ज़्यादा जांच हो रही है। दूसरा एंगल ये है कि रात को दस बजे अगर लाइट्स बंद हो गई, सब लोग सो गए, तो फिर वो रात को मिलने कैसे आए। तो इसको लेकर के पड़ोसी को, जिसने स्टेटमेंट ऐसा दिया था मीडिया को, उस पड़ोसी की भी खोजबीन जारी है। परंतु आपको ये बता दें कि वो पड़ोसी भी अपना मकान वहां से बदल करके जा चुका है। जिसने स्टेटमेंट दिया था मीडिया में वो भी अब नहीं है वहां पे। यानी कि इस मामले में जितने लोग चश्मदीद गवाह जो कि उस पीरियड में मीडिया में कुछ बोल रहे थे, कुछ बता रहे थे, वो सारे लोग आज की डेट में गायब हैं। चाहे वो ड्राइवर का मामला हो, चाहे वो मकान मालिक का मामला हो जो पड़ोस में था, यानी कि यहाँ बहुत ही मुश्किलों भरा एक समझिए कि जांच है और उस जांच पे एजेंसियां अपनी काम कर रही हैं और अलग-अलग तरीके से दिमाग लगा करके इस काम को अंजाम दे रही हैं। तो ये चीज़ें हमें देखनी पड़ेगी कि कैसे अब इस मामले को आगे तक पहुंचाया जाता है और इस मामले में कैसे कैसे लोग पकड़े जाते हैं। लेकिन उम्मीद है कि जो कुछ दो तीन लोग यहाँ से फरार हो रहे हैं, दो तीन लोगों की जो खोजबीन जारी है, उनके पकड़ आने पे बहुत कुछ सामने निकल करके आ सकता है। तो जांच एजेंसियां सक्रिय हैं और अपनी एक अलग भूमिका में वो लगातार तत्पर है और हमें सिर्फ अब इस बात का इंतजार है कि सुशांत सिंह राजपूत के कातिल जल्दी पकड़े जाएं और सलाखों के पीछे हम उन्हें देखें। जय हिंद, जय भारत।